हे गाइस, अगेन सभी का वेलकम है वाई के Editorial क्लास में। मैं हूं आपका होस्ट अमन बहल, एक गवर्नमेंट ऑफिसर हूं। आपके लिए इस क्लास को इस तरीके से डिज़ाइन करके लाता हूं कि अगर आप इंग्लिश मीडियम के ना भी हों उसके बावजूद इंग्लिश आपका स्ट्रॉन्गेस्ट सब्जेक्ट हो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। और ये होगा कैसे? जब आप ट्रांसलेशन के साथ साथ में ग्रामर और वोकेबलरी को भी साथ में लेके चलेंगे। अब उसी तरीके से आज सुबह के फर्स्ट Editorial को पढ़ने वाले हैं। लेवल प्लेटफॉर्म्स इसका टाइटल है। फेसबुक और गूगल के ऊपर लिखा हुआ है कैसे इन्होंने मोनोपोली की हुई है, दुनिया भर में अपना एकाधिकार मचाया हुआ है। अब सारी ग्रामर और सारी वोकेबलरी आप देखेंगे इस क्विज़ में। ये वाला क्विज़ है, जो भी आप सीखोगे इस पर अप्लाई करना ताकि आपको मालूम चले आपने कितना सीखा। इसको आप एक ट्राई शुरू में भी दें, वीडियो के लास्ट में सोल्यूशन मिलेगा लाइव। और हाँ, आज आपसे कुछ मन की बात भी करेंगे। चलिए अभी शुरू करते हैं आर्टिकल को, आइए कुछ नया सीखते हैं। यहाँ पे आपका एक मिनट लूँगा मैं वीडियो शुरू करने से पहले। अभी आपका एक कैंपेन चल रहा है ट्विटर पे एसएससी बैंक्स वालों का, जिसमें आप रोज़गार की बात कर रहे हैं। मेरा मेरा मॉरल सपोर्ट है इस कैंपेन के लिए, आप सभी को भरपूर सपोर्ट है, लेकिन अलग से वीडियो नहीं बना पाऊँगा क्योंकि मैं एक गवर्नमेंट सर्वेंट हूँ, सीनियर ऑफिसर हूँ और मेरी टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट ये कहती हैं कि मुझे सरकार के खिलाफ किसी भी आंदोलन में कभी भी हिस्सा नहीं लेना है। सरकार के खिलाफ भी और सरकार के साथ भी, किसी भी पॉलिटिकल मुद्दे के अंदर मुझे शामिल नहीं होना चाहिए, है ना। तो मैं अंडर ओथ हूँ, शपथ दिलाई गई होती है हर गवर्नमेंट कर्मचारी को, जब आपकी नौकरी लगेगी तब आपको भी दिलाई जाएगी। तो उस वजह से अलग से वीडियो बना करके हाईलाइट नहीं करेंगे, लेकिन आप अपने कैंपेन के साथ में गो थ्रू हो क्योंकि आप अपने हक को मान रहे हैं, कुछ गलत चीज़ नहीं मांग रहे हैं। बस ध्यान रखें, शब्दों की तहजीब को बनाए रखें, है ना। शालीनता के साथ जो भी मांगे वो मांगे, अपने शब्दों की सीमाओं को क्रॉस ना करें। तो अगर आप शालीनता के साथ मांग रहे हैं, अच्छी चीज़ को मांग रहे हैं, मेरा सपोर्ट आप सभी के लिए हमेशा बना रहेगा। अपनी ट्वीट्स के जरिए अपनी बात को सरकार तक पहुंचाएं शालीन तरीके के साथ। चलिए अब शुरू करते हैं। लेवल प्लेटफॉर्म्स। प्लेटफॉर्म का मतलब होता है मंच, लेवल का मतलब होता है बराबरी वाला। अगर लेवल एडजेक्टिव बन के आ जाए उसका मतलब होगा इक्वल। तो कह रहे हैं बराबर के प्लेटफॉर्म्स होने चाहिए, सबको बराबरी का मौका मिलना चाहिए, सबको बराबरी के मंच मिलने चाहिए। किसकी बात हो रही है? On new law in Australia. बात हो रही है नए कानून की ऑस्ट्रेलिया के अंदर। यहाँ पे मैं दो चीज़ों की तरफ आपका ध्यान खींचूंगा। पहली जो स्पेलिंग है प्लेटफॉर्म की, देखो ये लोग प्लेटफॉर्म लिखते हैं, P L A T E plate, और आगे लगा देते हैं फॉर्म, क्योंकि आपने प्लेट और फॉर्म की स्पेलिंग सुनी है, जोड़ के प्लेटफॉर्म बना देते हो, बोलते भी प्लेटफॉर्म हो, इसको बोलते हैं प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म नहीं बोलते। और देखो यहाँ पे ई भी नहीं लगा है, समझ गए ना। तो प्लेट और फॉर्म को मिला के प्लेटफॉर्म मत बनाना कभी भी, बीच में ई नहीं आता है, इसको बोला भी जाता है प्लेटफॉर्म, ठीक है, मंच। लेवल मतलब बराबरी का, इक्वल। अगर किसी नाउन के आगे आ जाए एडजेक्टिव बन के तो इसका मतलब होता है इक्वल। आप एक फ्रेज को सुनेंगे लेवल प्लेइंग फील्ड, जिसका मतलब है बराबरी का मैदान, सभी के लिए किसी मैदान में बराबरी के मौके हों, इक्वल अपॉर्चुनिटी हो, then it is called level playing field, समझ गए ना।
चलो अब इसके टाइटल पैराग्राफ को देखते हैं क्या कहना चाह रहा है। उससे पहले वीडियो को एक लाइक और एक शेयर जरूर दें, अच्छे बच्चे की तरह आपके लाइक्स और शेयर से वीडियो को मिलती है रीच, है ना। कह रहा other governments might take the cue from Australia's law making platforms pay for news. कह रहे दूसरी सरकारें भी हो सकता है ले लेंगी, माइट मतलब हो सकता है और टेक मतलब ले लेना। कह रहे हो सकता है दूसरी सरकारें भी क्यू को ले लें, एक हिंट को ले लें। क्यू का मतलब होता है छोटी सी हिंट या सिग्नल, और किससे? ऑस्ट्रेलिया के उस नए लॉ से, ऑस्ट्रेलिया के उस कानून से, नए वाले से, और वो है जो कि बना देता है इन प्लेटफॉर्म्स को पे करना, जो कि मजबूर कर देता है इन प्लेटफॉर्म्स को कि वो पे करें न्यूज़ के लिए, खबर के लिए। अभी क्या होने वाला है, ऑस्ट्रेलिया में एक लॉ बनेगा जिसमें अगर गूगल ने कोई न्यूज़ उठा ली दैनिक भास्कर की, तो दैनिक भास्कर की उस न्यूज़ को दिखाने का थोड़ा पैसा दैनिक भास्कर को पे करना पड़ेगा। समझ गए ना, एग्जाम्पल के तौर पे। तो यही एक लॉ है, इसी से दूसरी सरकारें भी ऑस्ट्रेलिया की तरह सिग्नल लेकर के गूगल और फेसबुक को पैसा दिलवाने पे मजबूर कर सकती हैं लोकल प्लेटफॉर्म्स को। अभी इसको डिटेल में देखेंगे, समरी में आपको दे देता हूँ। पहले आ जाओ सेंटेंस में देखने वाली चीज़ें। क्यू का मतलब है हिंट, सिग्नल, इंडिकेशन, इशारा, है ना। गवर्नमेंट आपका सब्जेक्ट, माइट टेक आपकी वर्ब। ये ब्लू में सब्जेक्ट मिलेंगे, पिंक में वर्ब मिलेगी। सब्जेक्ट से वर्ब मैच करते ही सेंटेंस आपके सामने खुल जाता है, है ना। अब इसमें एक छोटा सा ग्रामर रूल है, देखो मैं करवा चुका हूं अलग से आपको ग्रामर सीरीज में, अभी यहाँ पे रिवीजन करने वाले हैं आज। ये मेक Platforms पे ही क्यों लिखा, यहाँ पे कौन सा ऐसा ग्रामर रूल लगा जिसकी वजह से मैंने लगाया मेक Platforms पे। यहाँ पे टू पे क्यों नहीं लगाया, पेइंग क्यों नहीं लगाया? तो ये कहलाता है कॉजेटिव वर्ब्स। आज से एक महीना पहले इस पर हमने एक अलग से वीडियो भी की थी, ग्रामर सीरीज पार्ट नंबर बत्तीस या तैंतीस। अब उसको रिवाइज करने वाले हैं, ठीक है। देखो तीन कॉजेटिव वर्ब्स हैं, हैव, मेक और गेट। दो और भी हैं, हेल्प और लेट, जिनको अपने स्यूडो कॉजेटिव बोलते हैं। मेन तो ये तीन ही हैं, हैव, मेक और गेट। ये कॉजेटिव क्यों है? क्योंकि ये किसी काम को कॉज करती हैं, किसी काम को करने पे दूसरे को मजबूर करती हैं, खुद नहीं करने देती, दूसरे से करवाती हैं। जैसे the policeman made us pay a fine, policeman ने हमसे फाइन को पे करवाया। देखो हमने ना किया, ना पुलिसमैन ने किया, पुलिसमैन ने हमें पकड़ा और मार मार के फाइन पे करवाया, या हमें डांट करके डरा करके फाइन पे, पे करवाया। समझ गए ना। तो made us pay a fine का मतलब होता है किसी से कोई काम करवाना। यही काम कर रही है यहाँ पे मेक नाम की पॉजिटिव वर्ब। अब ध्यान देना, अगर आपको मेक नाम की पॉजिटिव वर्ब यूज करनी हो, उसके बाद में जिससे काम करवाया गया वो लिखा जाता है, और उसके बाद में उस काम को लिखा जाता है बेयर इन्फिनेटिव के साथ। समझ गए। तो मेक अस, अगर मैं ऐसा लिखना चाहूँ टू पे, टू पे, तो ये गलत सेंटेंस है। समझ गए मेरी बात को? यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मेक अस पे ही आएगा। अब यही वाला मीनिंग आप हैव और गेट नाम की वर्ब से भी ले सकते हो। The policeman had us pay a fine and the policeman got us to pay a fine. ध्यान देना, मेक के साथ में बेयर इन्फिनेटिव, हैड के साथ में बे इन्फिनेटिव, लेकिन गेट के साथ में टू इन्फिनेटिव। बस यही चीज़ें आपको समझनी है पॉजिटिव में। तीनों का मतलब एक ही है। मेक का मतलब है मजबूरी में करवाना, हैक का मतलब है समझा बुझा के करवाना, गॉट का मतलब है इनफॉर्मल तरीके से समझाना बुझाना। समझ गए ना? ये एक इनफॉर्मल सेंटेंस है, फॉर्मल नहीं है। तीनों का मतलब एक, पर मेक के बाद में बेयर इन्फिनेटिव, हैव के बाद में बेयर इन्फिनेटिव और गेट के बाद में टू इन्फिनेटिव। तीन तरीके से आपने एक ही सेंटेंस को लिख दिया है। अब देखो, इनको आपने एक्टिव में लिखा है ना, इसी तरीके से आप इनको पैसिव में भी लिख सकते हैं। पैसिव वाला मैं फिर से रिपीट नहीं करूंगा आज, क्योंकि एक महीना पहले ही हमने डिटेल में वीडियो की है। जो लोग अच्छे तरीके से ग्रामर को सीख चुके हैं मेरे साथ, ज़रूर से पैसिव वाले को अभी बना करके देखें। तीनों सेंटेंस पैसिव में बनेंगे, स्ट्रक्चर बदल जाएगी, मीनिंग वही का वही रहेगा। सब लोग कोशिश करें ताकि आप रिवाइज कर सकें और सीख पाएँ। डालना कमेंट्स में जो लोग सक्सेसफुली बना पा रहे हैं। फॉर्मूला मैंने आपके सामने लिख दिया है ना पैसिव वाला। चलिए अब एक छोटी सी समरी करते हैं आर्टिकल की, हमें पता लगे किस बारे में लिखा हुआ है। देखो, गूगल और फेसबुक जो है ना, इस पर लोग न्यूज़ भी पढ़ते हैं। आपने कुछ न्यूज़ को सर्च किया गूगल में और गूगल न्यूज़ के अंदर आपने उस न्यूज़ को पढ़ लिया। अगर वो न्यूज़ द हिंदू ने कवर की थी या राजस्थान पत्रिका ने कवर की थी, उसका पैसा उनके पास नहीं गया, एडवर्टाइजमेंट का पैसा गया गूगल की जेब में। इससे राजस्थान पत्रिका की न्यूज़ को कवर करने के बाद भी उसको पत्रिका वाले को नुकसान हो गया है ना। अब ऑस्ट्रेलिया में क्या हो रहा है, ऑस्ट्रेलिया ने एक नया कानून बनाया है कि अगर यहाँ के किसी न्यूज़पेपर ने किसी न्यूज़ को कवर किया है तो उसको अगर गूगल और फेसबुक दिखाना चाहे तो जो पैसा कमाएगा दिखा करके उसका छोटा हिस्सा उस न्यूज़पेपर वाले को भी शेयर करना पड़ेगा। इससे न्यूज़पेपर घाटे में नहीं जाएंगे और बंद नहीं होंगे, है ना। बिल्कुल सही कानून है। इससे इनकी मोनोपोली भी कम होगी गूगल और फेसबुक की। जाहिर सी बात है, इस लॉ के बाद गूगल और फेसबुक बहुत नाराज़ हैं ऑस्ट्रेलिया की गवर्नमेंट से। हमारा आर्टिकल ये कह रहा है, कह रहा है ये बिल्कुल ठीक सा हो रहा है काम जो भी हो रहा है। यूरोपियन यूनियन भी इस काम को कर चुकी है, अब ऑस्ट्रेलिया कर रहा है और दूसरी सरकारों के लिए भी अब एक सिग्नल आ गया है, आप भी इस काम को कर सकते हैं। समझ गए ना? बस ये इसकी समरी है। और साथ ही साथ इसकी टोन है आज की जस्टिफाइंग। जो भी ऑस्ट्रेलिया कर रहा है उसको जस्टिफाई कर रहा है, कह रहा है बिल्कुल ठीक है, एक ही कंपनी का सब सारे इंटरनेट पे राज नहीं होना चाहिए, ना गूगल का ना फेसबुक का। समझ गए? शुरू करें। चलो, आपने अभी भी मेरे साथ पॉजिटिव वर्ब सीखी, मैंने आपको बताया, हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। इसी तरीके से हर कॉन्सेप्ट को जो एसएससी बैंक्स में आता है हमने बेसिक से कवर किया है। अगर आप बेसिक से अपनी इंग्लिश को बिल्ड करना चाहें, आप दो से तीन वीक में कर सकते हैं। चैनल के होम पेज पे जाएं, यहाँ आपको नीचे मिलेगी complete English grammar for all competitive exams. इस प्लेलिस्ट को शुरू से लास्ट तक चलाएं, दो तीन वीक में आपका बेसिक हो जाएगा तैयार। फिर आप जो पढ़ेंगे आपको सब समझ में आएगा।
साथ ही साथ आपको नीचे मिलेगी पेड कंटेंट की दो प्लेलिस्ट, एक एसएससी और एक बैंक्स के लिए। इन प्लेलिस्ट के अंदर आपको मैं एसएससी बैंक का पेपर सॉल्व करना सिखाता हूँ। अगर पेपर नज़दीक है तो ज़रूर से मेंबर बन के इनका फ़ायदा उठाएं। मेंबर बनने के लिए ज्वाइन बटन पर प्रेस करें और अपना कंट्रीब्यूशन दे के मेंबर बन सकते हैं। शुरू कर रहा हूँ। कर a new law in Australia that seeks to make technology platforms such as Google and FB pay news publishers for use of their content presents government in democracies with an idea worth considering, if not emulating. कह रहा एक नया कानून, अ न्यू लॉ। अच्छा कहाँ पे भाई? ऑस्ट्रेलिया में, इन ऑस्ट्रेलिया। अच्छा कौन सा कानून? जो कि सीक करता है, रिलेटिव प्रोनाउन है दैट, है ना, वो वाला कानून जो कि कोशिश करता है। अच्छा किस चीज़ की भाई? कि वो मेक कर दे टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म्स को, तकनीकी प्लेटफॉर्म्स को, जैसे कि गूगल और फेसबुक। अच्छा इनको क्या मेक करे, इनको क्या मजबूर करे कि वो पे करें, कि वो पैसा दें न्यूज़ पब्लिशर्स को, न्यूज़ बनाने वाली कंपनियों को। अच्छा किसके लिए? इस्तेमाल के लिए, यूज़ के लिए, इन कंपनियों के कंटेंट को, इन कंपनियों की न्यूज़ को। कह रहा ऐसा जो लॉ आया है ना, इस तरह का सीख करने वाला, ये जो लॉ है ये प्रेजेंट करता है सरकारों को, ये ला करके देता है दुनिया भर की गवर्नमेंट्स को, कहाँ पे? डेमोक्रेसीज में, गणतंत्रों में, एक आइडिया के साथ, एक नए विचार के साथ, जो है बिल्कुल कंसीडर करने लायक है, वर्थ कंसीडरिंग है। एक ऐसा आइडिया मिल गया है जो इंडिया और अमेरिका जैसी डेमोक्रेसीज भी सोच सकती हैं, कंसीडर कर सकती हैं, अगर वो ना भी करना चाहें इसको एमुलेट, ना भी करना चाहें इसको कॉपी। समझ गए? तो कह रहे हैं ये नया लॉ जो ऑस्ट्रेलिया लेकर के आया ना, सारी दुनिया को एक आइडिया मिल गया है इस लॉ से कि हम भी सोच सकते हैं ऐसा लॉ लाने के लिए, चाहे आज एमुलेट ना करें, चाहे आज इस लॉ को कॉपी ना भी करें। अब आ जाओ सेंटेंस पे देखने वाली चीज़ें। आपको मैंने बताया सब्जेक्ट वर्ब पकड़ते ही सेंटेंस आपके साथ में आ जाता है। नए लॉ की वर्ब है प्रेजेंट्स। अगर आपको ये नहीं पता लगा, ये सेंटेंस आपको बिलोंग ही नहीं करता, आप कभी नहीं पढ़ पाएंगे सेंटेंस को, उसका मीनिंग क्या है। समझ गए मेरी बात को? नया लॉ प्रेजेंट करता है, ऐसे बना है सब्जेक्ट और वर्ब। दैट की वर्ब है सीक्स, मेक यहाँ पे पॉजिटिव वर्ब है, इसलिए यहाँ पे पे नाम का बेयर इन्फिनेटिव यूज हुआ है। अगर ये है होता तो भी पे होता, अगर ये गेट होता तो यहाँ पे टू पे लिखा होता, है ना। वर्थ एक ऐसा एडजेक्टिव है जिसके बाद में हमेशा नाउन या जीरंड आएगा। This movie is not worth to watch, ये मूवी देखने लायक नहीं है। वर्थ का मतलब है लायक, है ना, ये मूवी लायक नहीं है देखने के। वर्थ के बाद में क्या आएगा? नाउन आएगा या जीरंड आएगा। वॉच तो एक वर्ब है, तो इस टू इन्फिनेटिव को निकाल दो और यहाँ लिख दो वॉचिंग। समझ गए ना? यहाँ देखो, this car is worth fifteen thousand dollars, ये कार लायक है पंद्रह हज़ार डॉलर्स के, पंद्रह हज़ार डॉलर इसकी कीमत है। फॉर्मूला मत लगाना ऐसा रट्टा मारने वाला, यहाँ पे I N G मत लगाया ना, आपको फिर बता रहा हूँ नाउन आएगा या जीरंड आएगा। अगर पंद्रह हज़ार डॉलर लिखा हुआ है तो अपने आप में एक नाउन है, इसके आगे I N G form ना लगती है इसकी, ना लगाने की जरूरत है। समझ गए ना? वर्ब को I N G में बदलना, नाउन को I N G में मत बदलना। This car is worth fifteen thousand dollars, ये सेंटेंस अपने आप में करेक्ट सेंटेंस है।
बढ़े आगे। एमुलेट का करने मतलब होता है किसी को कॉपी करना, मिमिक करना, किसी को फॉलो करना। कह रहे the law which is based on the realization of a severe power imbalance between giant internet platforms and news media marks a rare intervention by any government in platform publisher relationships. कह रहा है ये जो खास लॉ है जिसकी हम ऊपर बात कर चुके हैं, इसलिए द लॉ कह रहा है ये लॉ जो कि आधारित है, बेस्ड है इस एहसास पे, इस रियलाइजेशन पे, और किसकी, एक बहुत ही खराब, बहुत ही सीवियर पावर इम्बैलेंस की, पावर के असंतुलन की, और किसके बीच में भाई, बड़ी बड़ी इंटरनेट प्लेटफॉर्म्स के बीच में और न्यूज़ मीडिया के बीच में, गूगल के बीच में और राजस्थान पत्रिका के बीच में। समझ गए ना। कह रहा है ये जो लॉ है ना जो कि इस चीज़ पर आधारित है, ये जो लॉ है ये मार्क करता है, ये निशान बनता है एक बहुत ही रेयर, बहुत ही विरली सी इंटरवेंशन का, एक दखल अंदाजी का, जो रोज़ रोज़ नहीं आती है ना, रेयर है। और किसके द्वारा, किसी भी सरकार के द्वारा प्लेटफॉर्म पब्लिशर की रिलेशनशिप में गूगल और न्यूज़ प्लेटफॉर्म्स के रिश्ते में। समझ गए ना। कह रहा है ये लॉ जो है ना सिर्फ इसी एहसास के ऊपर बेस्ड है कि पावर का बहुत इम्बैलेंस है गूगल जैसी कंपनी और लोकल प्लेटफॉर्म्स के बीच में, और इसीलिए लॉ जो है ना बहुत ही बड़ा इंटरवेंशन है और रेयर है अपने आप में, किसी भी सरकार ने जो आज तक किया हो इस तरह की रिलेशनशिप के बीच में। देखने वाली चीज़ें, लॉ की वर्ब है मार्क्स, विच की वर्ब है इज बेस्ड, रियलाइजेशन का मतलब होता है अंडरस्टैंडिंग, किसी चीज़ का एहसास। सीवियर का मतलब होता है वेरी बैड, एक्सट्रीमली बैड, है ना। इंटरवेंशन का मतलब होता है दखल अंदाजी, ये मैंने लिखा नहीं है इसका मीनिंग आज, है ना। चलो, it seeks to level the playing field by mandating that platforms negotiate with publishers of news regarding payment for their content. कह रहा है ये जो इट है ना, इट किसके लगा, लॉ के लिए। कह रहा है ये लॉ कोशिश करता है, सीख करता है कि लेवल कर दे प्लेइंग फील्ड को, सबके लिए बराबर कर दे मौकों को, है ना। ऊपर बताया था ना लेवल प्लेइंग फील्ड मतलब बराबरी का मौका। कह रहा है ये कोशिश करता है कि सबको बराबर मौके मिले, और कैसे मिले, मैंडेट करके इस चीज़ को ज़रूरी बना के इस चीज़ को, दैट वो ये कि प्लेटफॉर्म्स जो हैं वो सबके सब निगोशिएट करें पब्लिशर्स ऑफ न्यूज़ के साथ, और किस बारे में, regarding payment for their content, उनके कंटेंट की पेमेंट के बारे में। तो इस लॉ ने इस चीज़ को मैंडेट कर दिया है, ज़रूरी बना दिया है कि जितने भी टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म्स हैं, गूगल, फेसबुक, इंस्टाग्राम, वो सबके सब मोल भाव करें लोकल न्यूज़ पब्लिशर्स के साथ में, जो भी न्यूज़ वो उनकी उठाते हैं और उनको पब्लिश करते हैं उनके कंटेंट के लिए। फ्री के अंदर किसी की न्यूज़ को अब गूगल पे नहीं दिखाया जा सकेगा। समझ गए। इट की वर्ब है सीक्स, प्लेटफॉर्म की वर्ब है नेगोशिएट, ये आप जानते हैं। अब छोटा सा ग्रामर कॉन्सेप्ट लगा है यहाँ पे।
इसको बोलते हैं प्रेजेंट सब्जेक्टिव मोड, ठीक है। कब लगता है? जब इनमें से कोई भी वर्ड आ जाए या इनके जैसा कोई और वर्ड भी हो। हर वर्ड अपने आप में किसी चीज़ की अर्जेंसी को बता रहा है। इंपरेटिव मतलब ज़रूरी, नेसेसरी मतलब ज़रूरी, इंपॉर्टेंट, रिक्वेस्ट करना मतलब किसी से ज़रूरी बात कहना, मैंडेट मतलब किसी चीज़ को ज़रूरी बनाना, सजेस्ट मतलब किसी को ज़रूरी सजेशन देना, रिकमेंड भी वही है, विश का मतलब है किसी चीज़ की इच्छा रखना, डिमांड का मतलब भी है ज़रूरी किसी चीज़ की इच्छा होना, आपको डिमांड होना। सब चीज़ें अर्जेंसी को दिखाती हैं। अगर इनमें से कोई भी वर्ड दिख जाए एडजेक्टिव या वर्ब फॉर्म में, उसके बाद दैट के बाद आएगा प्रेजेंट सब्जेक्टिव मोड। ये सेंटेंस को इंप्रूव करने का तरीका है। सेंटेंस इसके बिना भी सही होता है पर इससे इंप्रूव हो जाएगा। अब देखो कैसे। The law mandates that criminal is to be hanged within thirty days. Law इस चीज़ को मैंडेट करता है, कानून इस चीज़ को ज़रूरी बनाता है, दैट वो ये कि क्रिमिनल को हैंग कर दिया जाए, लटका दिया जाए तीस दिनों के अंदर अंदर। समझ गए? अब देखो यहाँ पे मैंडेट आ गया, दैट आ गया, यहाँ पे लगाना है प्रेजेंट सब्जेक्टिव मोड। क्या तरीका लगाने का? इस सेंटेंस को शुड के साथ में बना दो। क्रिमिनल इज टू बी की जगह लिख दो should be hanged, should be hanged within thirty days. समझ गए ना? और बाद में क्या करो, इस शुड को निकाल दो, इस शुड को निकाल दो। अगर आपने ऐसा किया तो ये जो बाकी का बचा ये प्रेजेंट सब्जेक्टिव मोड है। समझ गए? Criminal be hanged within thirty days. वैसे इसको बनाओ, it is necessary that each student reaches the examination hall in time. ये जरूरी है कि हर लड़का एग्जामिनेशन हॉल में, हॉल में टाइम पे पहुंचे। तो मुझे क्या बोलना चाहिए, यहाँ पे रीचेज की जगह देखो नेसेसरी आ गया, दैट आ गया, सब्जेक्टिव मूड लग गया। अब यहाँ पे लगाओ रीचेज की जगह लिख दो शुड रीच, इतना ही करना है। और शुड को बीच में से गायब कर दो। शुड सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए लगवाया मैंने, पेपर में नहीं लगा के आना, ठीक है। तो ईच स्टूडेंट, यहाँ पे स्टूडेंट कर दो, स्टूडेंट्स नहीं, each student reach the examination hall in time. ध्यान देना, शुड निकालोगे तो स्टूडेंट के लिए भी आप रीच यूज कर रहे होगे, जो कि सही होगा। Present subjunctive mood bare infinitive ही लेता है, स्टूडेंट के हिसाब से रीचेज नहीं आएगा, समझ गए ना। बस यही करना है आपको। अ, अब तीसरा देखो, we demand that SSC does not delay result of CGL. हम चाहते हैं कि एसएससी सीजीएल का रिजल्ट डिले ना करे। क्या करना है, डज नॉट की जगह लिख दूंगा शुड नॉट, ठीक है, और शुड को बीच में से निकाल दूंगा। निकालने का मतलब है इसको लिख करके नहीं आना है। तो we demand that SSC not delay result of the CGL, इसको कहते हैं प्रेजेंट सब्जेक्टिव मोड। समझ गए? चलो, बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है ये, बार बार आप इसको देखोगे बहुत सारे क्वेश्चंस में, है ना। कह रहे the platforms are not used to paying for such content. Platforms बिल्कुल भी यूज टू नहीं है, प्लेटफॉर्म्स बिल्कुल भी आदि नहीं है पे करने का ऐसे कंटेंट के लिए। गूगल फेसबुक को बिल्कुल भी आदत नहीं है, किसी का भी कंटेंट दिखा देते हैं, कभी भी उसको पैसा देते नहीं है, ऐसी उनकी आदत है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और ग्रामर कॉन्सेप्ट है और ये इंपॉर्टेंट है, इसमें कंफ्यूजन होती है इसलिए ग्राफ बना के दिखा रहा हूँ। यूज टू के बाद में कभी आप देखोगे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या बेयर इन्फिनेटिव और कभी कभी देखोगे आप वर्ब की आईएनजी फॉर्म जीरंट, इसको समझना पड़ेगा आपको कब कौन सा लगेगा, समझ गए ना मेरी बात को। ये भी आ सकता है और ये भी आ सकता है, इसके पीछे फॉर्मूला है। फॉर्मूला क्या है? अगर यूज टू मेन वर्ब हो तो बाद में आएगा बे इन्फिनेटिव, अगर यूज टू में यूज्ड मेन वर्ब हो तो बाद में आएगा बे इन्फिनेटिव, अगर यूज टू में यूज्ड एडजेक्टिव हो तो बाद में आएगा जीरंट। अप्लाई करके देखें इसको, दे यूज टू राइज या राइजिंग अर्ली, वो उठा करते थे। जब यूज टू मेन वर्ब बन जाए इसका मतलब है आप, आप किसी काम करने के लिए आदी थे आप, है ना। दे यूज टू राइज या राइजिंग अर्ली जो है सुबह जल्दी उठने के आदी थे। अब देखो उनकी आदत थी, यूज्ड यहाँ पे मेन वर्ब है, दे आपका सब्जेक्ट है। अगर ऐसा है यूज्ड मेन वर्ब है तो टू के बाद में राइजिंग नहीं आ सकता, समझ गए मेरी बात को। They use to rise early. अगला सेंटेंस देखो, they were use to rise या राइजिंग अर्ली, वो आदी थे सुबह जल्दी उठने के। यहाँ देखना ध्यान से, यहाँ पे लगा हुआ है is am are was were. अगर ऐसा कुछ भी आ जाए और उसके बाद में यूज टू लिखा हो तो यहाँ पे यूज्ड एडजेक्टिव होता है। अगर is am are was were be being इसके बाद में यूज आ जाए तो यूज होगा एडजेक्टिव और मीनिंग निकलेगा आप किसी काम को करने के आदी हैं, समझ गए ना। तो ऐस, जैसे ही मैंने वर को देखा मुझे यहाँ पे राइज नहीं राइजिंग करके आना है। अब देखो तीसरा वाला इसका exception, advertisements are use to sell या सेलिंग प्रोडक्ट्स। अब इसके दो मीनिंग निकल सकते हैं। पहला तो ये एडवर्टाइजमेंट्स आदि हैं प्रोडक्ट्स को सेल करने की, एडवर्टाइजमेंट्स को आदत है कि वो प्रोडक्ट्स को सेल करती हैं, अगर ऐसा है तो सेलिंग आएगा, यहाँ पे यूज्ड बन जाएगा एडजेक्टिव। लेकिन अगर ऐसा है कि यहाँ पे यूज्ड मेन वर्ब बन गया पैसिव वॉइस के अंदर, और मैं कहना चाह रहा हूँ एडवर्टाइजमेंट्स को यूज किया जा सकता है प्रोडक्ट्स को सेल करने के लिए, इस केस में यहाँ पे आएगा सेल। देखो यहाँ पे आपको मीनिंग से जाना है। अगर एडवर्टीजमेंट्स कोई इंसान है जो आदि हो सकता है किसी काम को करने का, तब तो यहाँ पे सेलिंग आ जाएगा, ठीक है, यूज्ड बन जाएगा एडजेक्टिव। लेकिन अगर ये एडवर्टीजमेंट इंसान नहीं है और इनको इस्तेमाल किया जाता है प्रोडक्ट को सेल करने के लिए, यहाँ लिख दो बाय कंपनीज, बाय कंपनीज, और आपको क्लियर हो जाएगा। अगर ऐसा है तो यहाँ पे यूज्ड मेन वर्ब है और ये पैसिव का सेंटेंस है, समझ गए ना, तो यहाँ पे इस केस में सेल आएगा। प्रॉपर मीनिंग से जाना पड़ेगा, is am are was were नहीं आया तब तो हमेशा बेनिफिटिव आएगा, लेकिन अगर ये आ गए और यूज्ड है मेन वर्ब और सेंटेंस में किसी चीज़ को इस्तेमाल में लिया जा रहा है, है ना, एडवर्टीजमेंट्स को इस्तेमाल किया जा रहा है, तब तो ये मेन वर्ब की तरह बिहेव करवाएगा बेनिफिटिव लग के। लेकिन अगर कोई चीज़ आदी हो गई है, is am are was were के बाद में यूज लगा हुआ है, वहाँ पे आप यूज़ करेंगे जीरेंट को। ये पूरा चार्ट है, इसके बाद इसको यूज टू में कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होगी, इन तीनों चीज़ों को आपको फॉलो करना है, ठीक है। चलो इसको ग्रामर सीरीज में पार्ट नंबर 18 या 17 में कर चुके हैं हम, वर्ब वाले चैप्टर में डिटेल में वहाँ पे मैंने आपको करवाया है, इसीलिए बोलता हूँ सब कुछ वहाँ रखा है, यहाँ पे सिर्फ रिवीजन करने आया करो, है ना।
कह रहा है the power imbalance is not just an Australian reality though. कह रहा है जो पावर का इम्बैलेंस है, जो शक्तियों का असंतुलन है, वो खा, खाली खाली एक ऑस्ट्रेलियन रियलिटी नहीं है, सिर्फ ऑस्ट्रेलिया की हकीकत नहीं है। ये पावर इम्बैलेंस हालांकि पूरी दुनिया में है, इंडिया में भी है और अमेरिका में भी है। वही कह रहा है इट इज़ एवरीवेयर, ये हर जगह है। कह रहा है this imbalance has only intensified over the past decade or so, during which time platforms have gained so much power that they have become de facto gateways to the net. कह रहे ये जो पावर का इम्बैलेंस है, ये जो शक्तियों का असंतुलन है, ये इंटेंसिफाई ही हुआ है, ये आगे से आगे स्ट्रांग ही हुआ है। इंटेंसिफाई होना किसी चीज़ को और मजबूत होना, ये सिर्फ और सिर्फ मजबूत ही हुआ है पिछले डेकेड के दौरान या इसी दौरान। और सो डेकेड का मतलब है दस साल, और सो का मतलब है इसके आसपास। तो कह रहे पिछले दस साल या उसके आसपास में और मजबूत ही हुआ है। ड्यूरिंग विच टाइम, जिस टाइम के दौरान प्लेटफॉर्म्स ने गेन कर लिया है इतनी सारी ताकत को कि वो जो हैं बन चुके हैं एक तरह के de facto gateway entry point internet के। गूगल से ही आप इंटरनेट में जाते हो तो एक तरह से गूगल ही इंटरनेट का गेटवे बन गया है, एंट्री पॉइंट बन चुका है। समझ गए ना? देखने वाले वर्ड्स क्या हैं? गेटवे, जो रास्ता, जो गेट हो आगे का रास्ता दिखाए। एंट्री पॉइंट वही होता है, एक ऐसा गेट होता है जहां से आगे का रास्ता निकलता है ना, एंट्री पॉइंट को बोलते हैं गेटवे। डिफेक्टो का मतलब इन रियलिटी, वास्तव में है ना, कोई चीज़ रियल में कैसी होती है डिफेक्टो वर्ड से बताते हैं। कह रहे they have also grown massively to become some of the richest companies on earth today. और ये ग्रो भी कर चुके हैं, हैव प्लस में वी थ्री, ये बढ़ भी चुके हैं इतना ज़्यादा मैसिवली कि बन गए हैं कुछ एक सबसे अमीर कंपनियां हमारी अर्थ पे आज। तो गूगल फेसबुक आज ही है, आज दुनिया की सबसे अमीर कंपनियों में से एक है, इतना ज़्यादा ग्रो कर चुके हैं। कह रहा unfortunately during the same time there has been a precipitous decline in the fortunes of the news media which provides the journalistic resources on the ground to keep a population, especially in a democracy, well informed. कह रहे दुर्भाग्य की बात यह है, अनफॉर्चुनेट बात यह है, इसी वक्त के दौरान वहाँ पे एक बहुत ही डिक्लाइन रहा है प्रेसिपिटस। देखिए प्रेसिपिटस क्या होता है? हर वो चीज़ जो बहुत ज़्यादा गहरी हो, बहुत ज़्यादा एकदम शार्प हो। कह रहे अनफॉर्चुनेटली इसी वक्त के दौरान बहुत ही कड़ा एक डिक्लाइन आया है, बहुत ही शार्प एक गिरावट आई है फॉर्च्यून में, नसीब में, न्यूज़ मीडिया के, है ना, न्यूज़ एजेंसियों के, जो कि प्रोवाइड करती हैं। ये न्यूज़ मीडिया क्या है? वो है जो कि प्रोवाइड करता है जर्नलिस्टिक रिसोर्सेज को, और किस पे? ऑन द ग्राउंड, ज़मीनी हकीकत पे। और क्यों? ताकि कीप कर पाएँ एक पॉपुलेशन को, एक जनसंख्या को, खास करके एक डेमोक्रेसी में, एक गणतंत्र में वेल इन्फॉर्म्ड, अच्छे से इन्फॉर्म्ड। तो जर्नलिस्टिक जो है रिसोर्सेज, न्यूज़ कंपनियां जो हैं छोटी मोटी, एक्चुअल में वही हमें वेल इन्फॉर्म्ड रखती हैं। इनका नसीब तो गिरता जा रहा है, है ना, ये इतना ज़रूरी काम कर रही है हमें न्यूज़ देने का, बावजूद इसके। और गूगल और जो फेसबुक है वो अर्थ की सबसे अमीर कंपनियां बन रही हैं। तो कह रहा है बहुत ही शार्प डिक्लाइन इनके नसीब में आया है ऐसी कंपनियों के, समझ गए।
प्रेसिपिशियस का मतलब होता है बहुत शार्प, बहुत ही टेढ़ा, बहुत ही एकदम खड़ा हुआ डिक्लाइन, है ना। चलिए, कह रहे journalist journalism houses have struggled to stay afloat what with their long successful offline business models becoming less viable. कह रहा है जर्नलिज्म हाउसेज जो हैं, जैसे टाइम्स ग्रुप है, द हिंदू ग्रुप है, राजस्थान पत्रिका ग्रुप है, कह रहे ये जो हाउसेज हैं वो स्ट्रगल कर चुके हैं स्टे करने के लिए अफ्लोट, तैरता रहने के लिए जर्नलिज्म के बाजार में, है ना। अफ्लोट नहीं रह पा रहे हैं, बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं, इनकी कंपनियां डूबने जा रही हैं। अच्छा, ऐसा क्यों हो रहा है? व्हाट विद, व्हाट विद का मतलब होता है बिकॉज ऑफ। कह रहा है बिकॉज ऑफ उनके बहुत ही लंबे और बहुत ही सक्सेसफुल ऑफलाइन बिजनेस मॉडल के बन जाने के आज की डेट में कम वाइबल, कम सस्टेनेबल। तो कह रहे हैं पहले इनका एक सक्सेसफुल ऑफलाइन बिजनेस होता था न्यूज़पेपर वाला, जो आज की डेट में लेस वाइबल है, बिल्कुल भी जान नहीं है उसमें, है ना, सस्टेनेबल नहीं है। इसी वजह से व्हाट विद, इसी वजह से ये स्ट्रगल कर रहे हैं आज भी तैरने के लिए, कभी भी डूब सकते हैं कितने भी जर्नलिज्म हाउसेस। अब देखने वाले वर्ड्स, अफ्लोट मतलब तैरते रहना, बने रहना। व्हाट विद मैंने आपको थोड़े दिन पहले ही खबरी पे करवाया था, इनफॉर्मल फ्रेज है, इसका मतलब होता है बिकॉज ऑफ, बिकॉज ऑफ, है ना। व्हाट विद मतलब बिकॉज ऑफ। वाइबल मतलब सस्टेनेबल, अगर आप वाइबल हैं, सस्टेनेबल हैं तो आप डूबेंगे नहीं, आप चलते रहेंगे, आप में जान कायम रहेगी, है ना। चलिए, कह रहा as a result across the world many have gone out of business and hundreds and thousands of journalist have lost their jobs. कह रहा है एक नतीजे के तौर पे पूरी दुनिया में ही अक्रॉस द वर्ल्ड बहुत सारे इनमें से आउट ऑफ बिजनेस हो गए हैं, इनका धंधा हो गया ख़त्म, और हज़ारों जो थाउजेंड जर्नलिस्ट हैं वो अब के सब के सब लोग लूज़ कर चुके हैं अपनी नौकरियों को। अगर न्यूज़पेपर बंद हो जाएगा, न्यूज़पेपर आउट ऑफ बिजनेस हो जाएगा, तो लोगों की नौकरी आ जाएगी। इसी चीज़ का रिजल्ट है, क्योंकि सब लोग न्यूज़ पढ़ते हैं गूगल पे और फेसबुक पे, है ना। चलो सिंपल सेंटेंसेज है, रिपीट नहीं करूंगा। चलो आ जाओ अगले सेंटेंस पे, अपने पैराग्राफ पे। कह रहा है it is no one's case that this law is flawless. कह रहा है ये किसी का भी कहना नहीं है, किसी का भी प्रेफरेंस नहीं है, किसी का भी पॉइंट नहीं है कि ये वाला जो लॉ है ना ये फ्लॉलेस है, इसमें कोई भी फ्लॉ नहीं है। फ्लॉलेस मतलब एरर फ्री, इमैकुलेट, इम्पेकेबल, ये दोनों ही वन वर्ड है, ऐसी चीज़ को बताते हैं जिसमें कोई भी गलती ना हो, है ना। कह रहे हैं ये किसी का भी केस नहीं है, किसी का भी रेफरेंस पॉइंट नहीं है कि ये जो लॉ है अपने आप में एक एरर फ्री लॉ है, इसमें बहुत सारी एरर्स होंगी, सब मानते हैं, है ना। नो वंस केस बहुत बार आ चुका है, इसका मतलब होता है किसी का पॉइंट होना, किसी की प्रेफरेंस होना, किसी का कहना होना, है ना। कह रहा फार फ्रॉम इट, बल्कि इससे बहुत दूर की बात है, फ्लॉलेस नहीं है, बल्कि इस लॉ में भी बहुत सारी कमियां हैं। अब देखो कैसे वो कमियां बताएगा। कह रहा leaving aside Google and Facebook which unsurprisingly oppose it, many experts do reckon that it is against the principles of an open internet. कह रहा है साइड में छोड़ दो, लीव कर दो असाइड, किसको भाई? गूगल और फेसबुक को। अच्छा कौन है जिन्होंने बिना सरप्राइज के, बिना किसी अचंभे के अपोज भी किया है इस लॉ को? हमें मालूम था गूगल और फेसबुक इसको अपोज करेंगे ही करेंगे। कह रहा है इनकी तो बात करो ही मत, है ना, ये तो बोलेंगे बोलेंगे, इनको छोड़ दो साइड में।
बहुत सारे एक्सपर्ट्स भी हैं जो रेकन करते हैं, अज्यूम करते हैं, ऐसा मानते हैं कि ये जो है अगेंस्ट है, खिलाफ है प्रिंसिपल्स के, उन कानूनों के, नियमों के जो है खुले इंटरनेट की, ओपन इंटरनेट की। समझ गए ना? तो कह रहे गूगल फेसबुक तो कह ही रहे हैं ऐसा, उनको तो कहना ही है। उसके अलावा कई एक्सपर्ट्स भी कह रहे हैं कि इससे ओपन इंटरनेट नहीं रह जाएगा, क्योंकि अब लोग जो है उनके हिसाब से गूगल और फेसबुक को पैसा देना पड़ेगा, है ना। तो ये बिल्कुल भी ठीक बात नहीं है। अब आ जाओ सेंटेंस में देखने वाली चीज़ें। एक्सपर्ट्स की वर्ब है डू रेकन, ये एक एम्फेटिक हेल्पिंग वर्ब है डू. आपको मालूम है किसी चीज़ पे जोर देने के लिए प्रेजेंट और पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हम डू और डिड को बाहर निकाल लेते हैं, है ना। अ, इसी रेकन का प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस सेक्शन है लिविंग, ठीक है ना। जब एक्सपर्ट्स ऐसा रेकन करते हैं, ऐसा सपोज करते हैं, तभी वो लीव भी कर रहे हैं गूगल और फेसबुक को असाइड, है ना। विच की वर्ब है अपोज्ड, इट की वर्ब है इज, प्रिंसिपल मतलब कानून। अ, चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा है many others do refer to the pressure from the traditional media lobby which includes the likes of Rupert Murdoch's News Corp. कह रहा और कई जो है मैनी अदर्स वो रिफर करते हैं, उस प्रेशर की तरफ इशारा करते हैं जो तनाव आया है ट्रेडिशनल मीडिया लॉबी से, जो तनाव आया है परंपरागत मीडिया के ग्रुप से। और वो कौन लोग हैं जिसमें शामिल है इस तरह के लोग, और किस तरह के, the likes of Rupert Murdoch का न्यूज़ कॉर्प। रूपर्ट मर्डोक एक न्यूज़पेपर टाइकून है, दुनिया भर में हजारों अखबार, हजारों नहीं तो सैकड़ों अखबार का मालिक है ये, टाइम्स ग्रुप का भी मालिक है शायद यही। तो इसने बहुत दबाव दे रखा है ऑस्ट्रेलिया की गवर्नमेंट पे कि आप गूगल फेसबुक से हमें पैसा दिलवाओ। तो कुछ लोग इसकी तरफ भी इशारा कर रहे हैं कि सरकार इनके दबाव में इस लॉ को ला रही है। सारी कमियां बता रहे हैं इस लॉ की, है ना। अब इसमें देखने वाली वर्ड डू रिफर में अगेन एम्फेटिक हेल्पिंग वर्ब बनाया हुआ है। यहाँ पे रिफर्स भी लिखा हुआ, रिफर भी लिखा हुआ हो सकता था, डू को बाहर निकाल करके इस पे जोर डाला गया है इस बात के ऊपर। द लाइक्स ऑफ, इसका मतलब है इस तरह के। I do not prefer to be friends with the likes of her, मैं बिल्कुल भी प्रीफर नहीं करता हूँ फ्रेंड्स विद होना, दोस्ती करना उसके जैसे लोगों से, है ना। द लाइक्स ऑफ मतलब उसके जैसे, इस तरह के। Prison is a place for the likes of him, jail एक ऐसी जगह है उसके जैसे लोगों के लिए, है ना, उसके जैसे लोगों की जगह जेल में है। तो द लाइक्स ऑफ को आप इसी तरीके से यूज़ करेंगे। खबरी पे इसको हम कर चुके हैं। एक चीज़ का ध्यान देना, टू बी फ्रेंड्स विद, इसको ऐसा ही लिखा जाता है, कभी भी ऐसा ना लिखे I do not prefer to be a friend of, है ना। टू बी फ्रेंड्स विद, इसका मतलब होता है किसी से दोस्ती करना, टू बी फ्रेंड्स विद। चलिए आगे बढ़े। कह रहे but the point to note is the intent. कह रहे इन सब बातों के बावजूद जो पॉइंट है ना जिसको नोट करना है वो है इंटेंट, इस लॉ के पीछे का ऑब्जेक्टिव, इस लॉ का जो इरादा है उसको हमें नोट करना चाहिए। अब लॉ का इरादा क्या है? कह रहा है in launching the bill which is now just a few days away from getting passed by the Senate, the Australian government has shown that it realizes that the cost of not intervening in this unequal battle is high.
कह रहा लॉन्च करने के अंदर इस बिल को, और कौन सा बिल? जो कि महज है थोड़े ही दिनों दूर, और किससे? पास होने से, और किसके द्वारा? सेनेट के द्वारा। कह रहा है इस काम को लॉन्च करने में ना, इस चीज़ को लाने में ऑस्ट्रेलिया की सरकार जो है उसने दिखा दिया है कि ये रियलाइज़ करती है, ये एहसास है इसको इस चीज़ का दैट कि जो कॉस्ट है, जो कीमत है दखल अंदाजी ना करने की, इंटरवीन ना करने की इस असमान बैटल में, इस ना बराबरी वाली जंग में, कह रहा है वो कॉस्ट अपने आप में बहुत ज़्यादा है, बहुत ही हाई है। समझ गए ना? तो लॉन्च करके गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट ने दिखा दिया है कि इनको रियलाइज़ है ये चीज़ कि अगर हमने कॉस्ट, आज हमने अगर इस अनइक्वल बैटल में इंटरवीन नहीं किया तो उसकी कॉस्ट सभी न्यूज़पेपर वालों को चुकानी पड़ेगी आने वाले सालों में, है ना। देखने वाले वर्ड्स, सेनेट का मतलब है वहाँ की पार्लियामेंट, ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट। रियलाइज़ करना मतलब एहसास होना। सब्जेक्ट वर्ब आपके सामने है, विच की वर्ब है इज, कॉस्ट की वर्ब है इज। चलिए, कह रहा at stake is the sustainability of the news media industry. कह रहा है एट स्टेक मतलब दांव पे, स्टेक मतलब दांव, कह रहा है दांव पे है sustainability, viability news media industry की। न्यूज़ मीडिया इंडस्ट्री आगे कैसे जिंदा रहेगी, उसकी सस्टेनेबिलिटी ही दांव पे लगी हुई है आज की डेट में। सस्टेनेबल वर्ड का मतलब यही होता है आप कितने वायबल हो, लॉन्ग टर्म हेल्थ आपकी कैसी है। अगर आप सस्टेनेबल हो तो आप आगे से आगे चलते रहोगे हमेशा, कभी भी आप डूबोगे नहीं, है ना। सस्टेनेबल का मतलब यही होता है। स्टेक का मतलब होता है दांव। एक इन्वर्टेड सेंटेंस है, एट स्टेक, ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, ये वर्ब है और ये सब्जेक्ट है, है ना। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट प्रेपोजिशन से शुरू हो रहा है, शुरू में रखा हुआ है, इसलिए सेंटेंस इन्वर्ट हो गया, है ना। कह रहा that Australia chose to intervene is critical as countries outside the EU have often adopted a laissez-faire approach to administering tech giants. कह रहे इस चीज़ ने दैट, ये बात की, अच्छा कौन सी बात, कि ऑस्ट्रेलिया ने चूज़ किया, ऑस्ट्रेलिया ने इस चीज़ को, विकल्प को चुना जो है इंटरवीन करने का। कह रहे ये बात जो है ना इज क्रिटिकल, ये बात अपने आप में बहुत ही गंभीर है। दैट की वर्ब है इज। अच्छा क्यों है गंभीर? एज क्योंकि कंट्रीज जो हैं, नेशंस जो हैं ईयू के बाहर, यूरोपियन यूनियन के अलावा, अक्सर उन्होंने अडॉप्ट किया है, अक्सर उन्होंने अपनाया है इस टाइप की एक अप्रोच को, लेसी फेयर। लेसी फेयर का मतलब होता है मिनिमम कंट्रोल। इंटरनेट पे, गूगल पे, फेसबुक पे कोई कंट्रोल नहीं। कह रहा है ईयू के अलावा जो बाकी कंट्रियां हैं उन्होंने अक्सर इसी अप्रोच को अपनाया है एडमिनिस्टर करने में, मॉनिटर करने में टेक जायंट्स को, गूगल, फेसबुक और इंस्टाग्राम को। समझ गए ना? तो कह रहे बहुत ही अपने आप में क्रिटिकल बात है ऑस्ट्रेलिया ने ये काम किया, क्योंकि ईयू के अलावा ये काम किसी भी कंट्री ने दुनिया की नहीं किया है। वो आप देख लेना, ऑस्ट्रेलिया की वर्ब है चोज, दैट की वर्ब है इज, कंट्रीज की वर्ब है have often adopted. Laissez faire का मतलब होता है मिनिमम इंटरवेंशन, बिल्कुल भी दखल अंदाजी नहीं। कह रहा है बट दिस मे चेंज, कह रहा है लेकिन ये बदल सकता है। पहले यूरोपियन यूनियन ने किया, अब ऑस्ट्रेलिया ने किया, हो सकता है अब इंडिया की बारी हो।
Australian Prime Minister Scott Morrison has himself taken the initiative in reaching out to India's Prime Minister Narendra Modi and Canadian PM Justin Trudeau about the bill. कह रहे इनके जो पीएम है ऑस्ट्रेलिया के स्कॉट मॉरिसन साहब, इन्होंने खुद ही टेक किया है, खुद हिमसेल्फ अपने आप से ही लिया है इस इनिशिएटिव को, इस पहल को, कि वो रीच आउट करें, वो अप्रोच करें इंडिया के पीएम साहब को, मोदी जी को, और कैनेडियन पीएम को जस्टिन ट्रूडो को इस बिल के बारे में। समझ गए ना? तो इसने स्कॉट मॉरिसन ने पीएम साहब को यहाँ के और कनाडा के दोनों को फ़ोन किया और बोला आप भी ऐसा लॉ लेकर के आएँ ताकि इनको सही सबक सिखाया जा सके फेसबुक और गूगल को। रीच आउट टू करना मतलब अप्रोच करना, कॉल ऑन करना, अपॉन करना, किसी का आह्वान करना, है ना, किसी के पास चल के जाना और अपनी बात बताना। इनिशिएटिव मतलब पहला कदम, है ना, पहल। कह रहा with France already having given shape to new European Union copyright rules, thereby forcing Google to negotiate licensing deals with its publishers, the heat is on the internet platforms. कह रहा के साथ ही फ्रांस के पहले से ही कर चुकने के साथ, हैविंग प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म परफेक्ट पार्टिसिपल। कह रहा है फ्रांस के ऑलरेडी दे देने के साथ ही, और किसको, शेप को, आकार को, और किसको, एक नए यूरोपियन यूनियन कॉपीराइट रूल्स को। कह रहे फ्रांस के इस काम को कर चुकने के साथ ही हुआ क्या, कह रहा इस तरह से फोर्स करते हुए गूगल को कि वो रीनिगोशिएट करे, वो निगोशिएट करे, मोल भाव करे लाइसेंस की डील को इसके पब्लिशर के साथ, है ना। कह रहे फ्रांस के इस काम को करने के साथ ही जो सारी हीट है, जो सारी गर्मी है, वो इंटरनेट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर है। समझ गए ना? तो दबाव में जो है वो फेसबुक और गूगल है, ना कि ऑस्ट्रेलिया है आज की डेट में। ये सेंटेंस कैसे बना हुआ है? हीट आपका सब्जेक्ट है, इज आपकी वर्ब है। ये विद प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है फ्रांस, और फ्रांस वो वाला है जो पहले से ही गिव कर चुका है, जो पहले से ही दे चुका है, पास्ट पार्ट परफेक्ट पार्टिसिपल है ना, हैविंग प्लस में वी थ्री। अच्छा, शेप दिए इसने इस कॉपीराइट रूल्स को। अब देयर बाय का मतलब होता है इस प्रकार से या इसके चलते, इसके चलते इसने फोर्स भी कर दिया गूगल को कि ये मोल भाव करे, हैगल करे, निगोशिएट करे इन डील्स को पब्लिशर के साथ। कह रहे इस काम के होने के साथ ही अब हीट जो है, दबाव है इंटरनेट कंपनीज के ऊपर है। समझ गए? परफेक्ट पार्टिसिपल बहुत बार करवा चुका हूँ। Having finish the match the team left for dressing room. Match को फिनिश करके टीम निकल गई ड्रेसिंग रूम के लिए। हैविंग प्लस वी थ्री ही आएगा। कोई बंदा मुझसे कमेंट में बहस कर रहा था, सर हैविंग तो निकाल भी सकते हैं, मैंने एक किताब में पढ़ा है। फेंक दो ऐसी किताब को बाहर जो परफेक्ट पार्टिसिपल भी आपको सही से ना सिखा पाए। अगर इसको निकाल दिया तो ये पास्ट पार्टिसिपल बन जाएगा। परफेक्ट पार्टिसिपल और पास्ट पार्टिसिपल में ज़मीन आसमान का फर्क होता है, है ना। तो having finish the match team left for dressing room, एक काम होने के बाद दूसरा काम होगा। देर बाय का मतलब होता है इसके चलते या इस प्रकार से। He stop smoking and thereby become healthier, उसने सिगरेट पीना बंद किया और इसके चलते बन गया और ज़्यादा healthy. She top the university exam and thereby won a scholarship, उसने टॉप किया यूनिवर्सिटी के एग्जाम को और इसके चलते जीता एक स्कॉलरशिप को। समझ गए ना? देर बाय का मतलब होता है इसके चलते।
कह रहे other governments might take the cue, दूसरी सरकारें भी इससे थोड़ी सी हिंट ले सकती हैं इस पूरे घटनाक्रम से। चलिए सिंपल आर्टिकल था आज का, बिल्कुल ग्रामर हैवी है जानता हूँ मैं, इसीलिए क्विज को थोड़ा हैवी बनाया मैंने। फटाफट एक लाइक और एक शेयर दे दो। आ जाओ अपने क्विज पे। क्लोज टेस्ट है, the Vienna Convention is a pact worth adhere to consider abiding by या टू कंप्लाई विद। ध्यान देना, वर्थ के बाद में आएगा तो नाउन आएगा या फिर आएगी वर्ब की आईएनजी फॉर्म, है ना। वर्थ एक ऐसा ही एडजेक्टिव है, तो वर्थ अबाइडिंग बाय, समझ गए ना। वर्थ के बाद में क्या आएगा, हमेशा और हमेशा आएगी वर्ब की आईएनजी फॉर्म या एक नाउन। यहाँ पे कोई नाउन तो है नहीं, सिर्फ एक आईएनजी फॉर्म पड़ी है अबाइड बाय, जिसकी आईएनजी फॉर्म है अबाइडिंग बाय। तो the new Vienna Convention is a pact worth abiding by. ये जो, ये जो वियना कन्वेंशन है ये एक ऐसा समझौता है जो वास्तव में अबाइड बाय करने लायक है, जो, जिसका वास्तव में सख्ती से पालना होनी चाहिए। अच्छा ऐसा क्यों है? As it mandates for signatory companies that they dash make any prisoner of war dash through physical और फिजियोलॉजिकल सफरिंग। यहाँ पे साइकोलॉजिकल है ना, साइकोलॉजिकल सफरिंग। कह रहा है क्योंकि ये मैंडेट करता है, जरूरी बनाता है साइन करने वाले देशों के लिए कि वो किसी भी प्रिजनर ऑफ वॉर को ज़बरदस्ती फिजिकल या साइकोलॉजिकल सफरिंग से गो थ्रू ना करवाएं, है ना, उसको जानबूझ करके किसी प्रकार का टॉर्चर ना दें। ये वियना कन्वेंशन कहता है कि किसी प्रिजनर को आपने पकड़ लिया ना, दूसरे देश का जो फौजी है उसको आपको बिल्कुल भी टॉर्चर नहीं करना है। अब यहाँ पे देखने वाली चीज़ है, मैंडेट आ चुका है। मैंडेट का मतलब है प्रेजेंट सब्जेक्टिव मूड ट्रिगर होगा दैट के बाद। अगर ऐसा है तो दैट के बाद यहाँ पे दे के बाद लगाना है आपको शुड और साथ में लगाना है, देखो यहाँ पे शुड लगाना और शुड को निकाल देना है, तो शुड के साथ में आएगा not make, did do not नहीं आ सकता शुड के साथ में, शुड नॉट नहीं आ सकता क्योंकि शुड को निकालना है, वुड तो आना ही नहीं चाहिए, आपको लगाना है शुड नॉट और शुड को निकाल देना है। समझ गए मेरी बात को? दैट द कंट्रीज या they not make any prisoner of war, ऐसा बनाना चाह रहा हूं मैं ना, शुड नॉट लगाऊंगा और शुड को निकाल दूंगा तो नॉट रह जाएगा। अच्छा क्या नहीं करना आपको प्रिजनर ऑफ वॉर को, मजबूर नहीं करना है। मेक वर्ब से पॉजिटिव बनाओगे, यहां लगाओगे बेनिफिटिव, बेनिफिटिव होगा go. Should not make any prisoner of war go through physical और साइकोलॉजिकल सफरिंग, समझ गए ना। इस मेक की वजह से यहाँ पे आएगा bare infinitive of the verb. आगे बढ़ो, some of the strongest democracies including in India and USA are yet to sign the pact. दुनिया भर की कुछ मजबूत डेमोक्रेसीज में से एक जो है इंडिया और यूएसए, उन्होंने इस पैक्ट को साइन नहीं किया है, आज तक इन पे हस्ताक्षर नहीं किए हैं। कह रहा है हाउएवर द, ये द निकाल दो, देयर जस्टिस सिस्टम्स Are very well used to dash the prisoners of wars with humanity. कह रहा है हालांकि उनके जो जस्टिस सिस्टम है वो बड़े अच्छे से आदी हैं ट्रीट करने के प्रिजनर ऑफ वॉर्स को ह्यूमैनिटी के साथ, मानवीयता के साथ। समझ गए ना, हमने इस पर साइन नहीं किया लेकिन हमारे जस्टिस सिस्टम ऐसे हैं कि हम प्रिजनर्स को, प्रिजनर ऑफ वॉर को बड़ी ह्यूमैनिटी के साथ ट्रीट करते हैं, है ना। यहाँ पे जस्टिस सिस्टम को इस्तेमाल नहीं किया जाता बल्कि उसके आदी होने की बात बताई गई है। आर के बाद में यूज्ड नाम का एडजेक्टिव है, अगर ऐसा है तो यहाँ पे आएगा ट्रीटिंग। समझ, समझ रहे हो ना क्या बताना चाह रहा हूँ मैं आपको। यूज टू के बाद में ट्रीट भी आ सकता है, ट्रीटिंग भी आ सकता है, लेकिन अगर यूज्ड एडजेक्टिव काम करेगा तो ट्रीटिंग लेगा, अगर यूज्ड मेन वर्ब होगा तो ट्रीट लेगा। तो जस्टिस सिस्टम को यूज नहीं किया जाता है बल्कि जस्टिस सिस्टम अकस्टम्ड है, आदि है ट्रीट करने का, है ना, यूज टू ट्रीटिंग। और विद ह्यूमैनिटी देखो, what with the likes of thereby emulating, virtually giving effect to the Vienna Convention even without being a signatory to it. कह रहे ये जो है ना कंट्रियाँ हैं जो कि बड़े अच्छे से ट्रीट करती हैं और एक तरीके से गिव करती हैं इफेक्ट इस वीना कन्वेंशन को, यहाँ तक कि बिना इसको साइन किए। तो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने साइन नहीं किया है लेकिन जस्टिस सिस्टम ऐसा है कि बिना साइन किए ही वी-, वीना कन्वेंशन को हम फॉलो कर रहे हैं। तो यहाँ पे इस प्रकार से वाला मीनिंग चाहिए, इस प्रकार से इफेक्ट देते हुए, इस प्रकार से के लिए आएगा वर्ड देयर बाय। समझ गए ना। एमुलेट करने का मतलब होता है किसी चीज़ को फॉलो करना, कॉपी करना। द लाइक्स ऑफ मतलब इस टाइप के, व्हाट विद मतलब बिकॉज ऑफ, है ना। तो बिकॉज ऑफ की जगह पे आपको चाहिए यहाँ पे इस प्रकार से, तो मैं यूज़ करूँगा देयर बाय को। चलिए ज़रूर से अपना स्कोर बताएं कमेंट्स में। मुझे नहीं लगता है दो से ज़्यादा नंबर किसी का आए होंगे <laughs> थोड़ा डिफिकल्ट मैंने बनाया था, फिर भी ज़रूर से शेयर करना। मुलाकात लूँगा कल की वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग आउट।